दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा कि वाइवा कौन-कौन से कोर्स का होता है, ऐसी कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं जिनका वाइवा होता है और होता है तो कब होता है और कैसे होता है। और इसके अलावा आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि वाइवा कितने नंबरों का होता है, वाइवा को पास करना कंपलसरी है या फिर नहीं है। तो सभी स्टूडेंट्स के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो को। चलिए देख लेते हैं कि किन किन सब्जेक्ट का वाइवा होता है। तो आपके सामने एग्ज़ाम फॉर्म है, यहाँ पर आप लोग कोर्स देख लीजिएगा, M A yearly final year, M A final year का ये कोर्स है और सब्जेक्ट है इंग्लिश। इंग्लिश में आप लोग यहाँ पर नेचर यानी सब्जेक्ट के उस कोर्स में देख सकते हैं कि यहाँ पर ये थ्योरी है इनका और एक पेपर इनका वाइवा का है। तो एम ए इंग्लिश में वाइवा होता है, कब होता है? सेकेंड ईयर में। तो एम ए इंग्लिश के सभी स्टूडेंट्स का वाइवा सेकेंड ईयर में होगा। तो आप लोग अगली सब्जेक्ट देख लें। अब यहाँ पर सब्जेक्ट है हिस्ट्री। हिस्ट्री में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि वाइवा बुक, यहाँ पर भी वाइवा दिया गया है, तो यहाँ पर भी वाइवा होगा। हिस्ट्री के बच्चों का भी सेकेंड ईयर में वाइवा होगा। अब आप लोग एक और सब्जेक्ट यहाँ पर देख लें, सब्जेक्ट है ज्योग्राफी और कोर्स यहाँ पर एमए फाइनल ईयर है और हिस्ट्री का भी कोर्स वो फाइनल ईयर का ही था। तो यहाँ पर आप लोग देख लें कि यहाँ पर वाइवा आपको नहीं दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको प्रैक्टिकल दिख रहा है। तो ज्योग्राफी में प्रैक्टिकल होता है, वाइवा नहीं होगा। अब एक और सब्जेक्ट आप लोग यहाँ पर देख लें, सब्जेक्ट है इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स में वाइवा होता है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि वाइवा बुक, यहाँ पर वाइवा आपको लिखा मिल जाएगा। तो ये वाइवा एम ए इकोनॉमिक्स में होगा और सेकेंड ईयर में होगा। अब आपके सामने देखिए फर्स्ट ईयर का फॉर्म है, आप लोग यहाँ पर कोर्स देख लें, M A yearly previous year. Previous year का मतलब होता है फर्स्ट ईयर। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको वाइवा कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। तो इससे पता ये चलता है कि वाइवा जो होता है आपका सेकंड ईयर में यानी फाइनल ईयर में होता है, फर्स्ट ईयर में आपका वाइवा नहीं होता है। सोशोलॉजी ये सब्जेक्ट है, फर्स्ट ईयर का ये फॉर्म है, यहाँ पर वाइवा आपको नहीं दिया गया एग्जाम फॉर्म पर, तो फर्स्ट ईयर में वाइवा नहीं होता है। और सोशोलॉजी का मैं आप लोग बताता हूँ, सोशोलॉजी का भी सेकेंड ईयर में ही वाइवा होता है। तो ठीक है दोस्तों, सेकेंड ईयर में वाइवा होता है ज़्यादातर सब्जेक्ट का। कुछ ऐसी सब्जेक्ट हो सकती हैं जिनका सेकेंड ईयर में भी वाइवा नहीं होता हो, कन्फर्म मैं आपको लोगों को ये नहीं बता सकता। ज़्यादातर सब्जेक्ट का वाइवा सेकेंड ईयर में होता है, सोशोलॉजी हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी को ज्योग्राफी को छोड़कर इकोनॉमिक्स हो, जो भी सब्जेक्ट हैं ज़्यादातर का वाइवा सेकेंड ईयर में होता है। कोर्स जैसे बी ए, बी एस सी और बी कॉम में वाइवा नहीं होता है, ओनली प्रैक्टिकल होता है। और पी जी कोर्सों में एम ए के अलावा एम एस सी और एम कॉम का भी वाइवा होता होगा, इसके बारे में आप लोगों को कंफर्म नहीं बता पाऊँगा। अब आप लोगों को बताते हैं कि वाइवा कितने नंबरों का होता है। देखिए वाइवा जो होता है वो आपका होता है सौ नंबरों का। सौ सौ नंबर के आपके सारे पेपर होते हैं और सौ नंबर का ही आपका वाइवा होता है। और वाइवा को भी पास करना आपके लिए कंपलसरी है। अब वाइवा की तैयारी कैसे करें, वाइवा को पास कैसे करेंगे, अच्छे नंबर इसमें कैसे लाएँ, इसके लिए मैं आपको अलग से एक वीडियो बनाकर बता दूंगा और तैयारी के टिप्स मैं आप लोगों को दे दूंगा। वीडियो को लाइक कर दें और अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर सेलेक्ट कर लें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमारे इस चैनल के माध्यम से मिलती रहें।